साथियों, आपके जीवन में निरंतर ऐसे लोग भी आएंगे जो आपको प्रोत्साहित नहीं बल्कि हतोत्साहित करते रहेंगे। ये नहीं हो सकता है, अरे ये तू नहीं कर सकता यार, तू सोच, तेरा काम नहीं है, ये कैसे होगा, अरे इसमें तो ये दिक्कत है, ये तो संभव ही नहीं है। अरे इस तरह की बातें लगातार आपको सुनने को मिलती होगी। दिन में दस लोग ऐसे मिलते होंगे जो निराशा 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 की बातें करते होंगे और ऐसी बातें सुनकर के आपके कान भी थक गए होंगे। लेकिन आप खुद पर भरोसा करते हुए आगे बढ़िएगा। अगर आपको लगता है कि आप जो कर रहे हैं वो ठीक है, देश के हित में है, वो न्यायोचित तरीके से किया जा सकता है, तो उसे हासिल करने के लिए अपने प्रयासों में कभी कोई कमी मत आने दीजिए। मैं आज आपको एक और उदाहरण भी देना चाहता हूं। साथियों, Khadi को लेकर हमारे यहां Khadi को लेकर जो एक वातावरण है, लेकिन मेरा जरा उल्टा था, मैं जरा उत्साहित रहा हूं। मैं उसके जब मैं गुजरात में ये सरकारों के रास्ते पर तो नहीं था, तब मैं एक सामाजिक काम करता था, कभी राजनीतिक कार्यकर्ता के रूप में काम करता था। Khadi पर हम गर्व करते हैं, चाहते हैं Khadi की प्रतिबद्धता, Khadi के प्रति झुकाव, Khadi के प्रति लगाव, Khadi की प्रसिद्धि ये पूरी दुनिया में हो। ये मेरे मन में हमेशा रहा करता था। जब मैं वहां का मुख्यमंत्री बना तो मैंने भी Khadi का खूब प्रचार प्रसार करना शुरू शुरू किया। दो अक्टूबर को मैं खुद बाजार में जाता था, Khadi के स्टोर में जाके खुद कुछ न कुछ खरीदता था। मेरी सोच बहुत पॉजिटिव थी, नीयत भी अच्छी थी, लेकिन दूसरी तरफ कुछ लोग हतोत्साहित करने वाले भी मिलते थे। मैं जब Khadi को आगे बढ़ाने के बारे में सोच रहा था, जब कुछ लोगों से इस बारे में चर्चा की तो उन्होंने कहा कि Khadi इतनी बोरिंग है और इतनी अनकूल है, आखिर Khadi को आप हमारे आज के youth के प्रमोट कैसे कर पाएंगे? यही सुनता था। आप सोचिए किस तरह के सुझाव मिलते थे। ऐसी ही निराशावादी अप्रोच की वजह से हमारे यहां Khadi के रिवाइवल की सारी पॉसिबिलिटीज मन में ही मर चुकी थी, समाप्त हो चुकी थी। मैंने इन बातों को किनारे किया और सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ा।
2002 में मैंने पोरबंदर में महात्मा गांधी जी की जन्म जयंती के दिन गांधी जी की उस जन्मस्थली में ही Khadi के कपड़ों का ही एक फैशन शो प्लान किया और एक यूनिवर्सिटी के यंग स्टूडेंट्स को ही इसकी जिम्मेवारी दी। फैशन शो तो होते रहते हैं, लेकिन Khadi और youth दोनों ने मिलकर उस दिन जो मजमा जमा दिया, उन्होंने सारे पूर्वाग्रहों को ध्वस्त कर दिया था, नौजवानों ने कर दिया था। और बाद में उस इवेंट की चर्चा भी बहुत हुई थी। और उस समय मैंने एक नारा भी दिया था कि आजादी के पहले Khadi फॉर नेशन, आजादी के बाद Khadi फॉर फैशन। लोग हैरान थे कि Khadi कैसे फैशनेबल हो सकती है, Khadi कपड़ों का फैशन शो कैसे हो सकता है, और कोई ऐसा सोच भी कैसे सकता है कि Khadi और फैशन को एक साथ ले, ले आए। साथियों, इसमें मुझे बहुत दिक्कत नहीं आई। बस सकारात्मक सोच ने, मेरी इच्छा शक्ति ने मेरा काम बना दिया। आज जब सुनता हूं कि Khadi स्टोर से एक-एक दिन में एक-एक करोड़ रुपए की बिक्री हो रही है, तो मैं अपने वो दिन भी याद करता हूं। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी और ये आंकड़ा याद रखिए आप, साल 2014 के पहले 20 वर्षों में 20 वर्षों में जितने रुपए की Khadi की बिक्री हुई थी, उससे ज्यादा की Khadi पिछले 6 साल में बिक्री हो चुकी है। कहां 20 साल का कारोबार और कहां 6 साल का कारोबार। साथियों, Lucknow यूनिवर्सिटी कैंपस के ही कविवर प्रदीप ने कहा है, आप ही की यूनिवर्सिटी इसी मैदान की कलम से निकला है। प्रदीप ने कहा है, कभी-कभी खुद से बात करो, कभी-कभी खुद से बात करो, कभी खुद से बोलो, अपनी नजर में तुम क्या हो ये मन की तराजू पर तोलो। ये पंक्तियां अपने आप में विद्यार्थी के रूप में, शिक्षक के रूप में या जनप्रतिनिधि के रूप में हम सभी के लिए एक प्रकार से गाइडलाइंस हैं।
आजकल की भागदौड़ भरी जिंदगी में खुद से साक्षात्कार, खुद से बात करने, आत्ममंथन करने की आदत भी छूटती जा रही है। इतने सारे डिजिटल गैजेट्स हैं, इतने सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, वो आपका समय चुरा लेते हैं, छीन लेते हैं। लेकिन आपको इन सब के बीच अपने लिए समय छीनना ही होगा, अपने लिए समय निकालना ही होगा। साथियों, मैं पहले एक काम करता था, पिछले 20 साल से तो नहीं कर पाया क्योंकि आप सबने मुझे ऐसा काम दे दिया है कि मैं उसी में लगा रहता हूं। लेकिन जब मैं शासन व्यवस्था में नहीं था तो मैं, मेरा एक कार्यक्रम होता था हर साल, मैं मुझसे मिलने जाता हूं। उस कार्यक्रम का मेरा नाम था मैं मुझसे मिलने जाता हूं। और मैं 5 दिन 7 दिन ऐसी जगह पे चला जाता था जहां कोई इंसान न हो, पानी की थोड़ी सुविधा मिल जाए बस। मेरे जीवन का वो पल बड़े बहुमूल्य रहते थे। मैं आपको जंगलों में जाने के लिए नहीं कह रहा हूं, कुछ तो समय अपने लिए निकालिए। आप कितना समय खुद को दे रहे हैं ये बहुत महत्वपूर्ण है। आप खुद को जानें, खुद को पहचानें, इसी दिशा में सोचना जरूरी है। आप देखिएगा, इसका सीधा प्रभाव आपके सामर्थ्य पर पड़ेगा, आपकी इच्छा शक्ति पर पड़ेगा।